नमस्कार, वीडियो बुलेटिन में आप सभी का स्वागत है। पेश है आज के मुख्य समाचार।
लोकसभा चुनाव की गहमागहमी थमते ही बेमौसम बारिश ने अनेक भागों में कहर ढाया। जिले के भातकुली तहसील के कामनापुर में कृष विकास फुटाने और चांदूर बाजार तहसील के परसोड़ा में मुकुंद संदीप भुमरे इन दोनों की बिजली गिरने से जान चली गई। इसके अलावा तहसील में एक बैल, अमरावती तहसील में एक बकरी की भी मृत्यु बिजली गिरने से होने के समाचार है। इसके अलावा 532 घरों को नुकसान पहुंचने की रिपोर्ट प्रशासन ने तैयार की है। खेती के नुकसान में पंचनामे किए जा रहे हैं। तिल, मूंग, सब्जी और प्याज की फसलों को नुकसान पहुंचा है। बेमौसम बारिश से तीन तहसीलों में काफी नुकसान होने का समाचार है। अकेले चांदूर बाजार में 300 घरों को क्षति पहुंची है। मोर्शी में 112, धामनगांव में 80, बरूड में 14, चिखलदरा में 10 और नांदगांव खंडेश्वर तहसील में भी घरों को नुकसान पहुंचा है। प्रशासन पंचनामे में जुटा है। मतदान हो जाने से सोमवार से आचार संहिता शिथिल होने की संभावना सूत्रों ने व्यक्त कर बताया कि नुकसान भरपाई के लिए शासन को रिपोर्ट भेजी जा रही है। आपात स्थिति को ध्यान में रखकर चुनाव आयोग की अनुमति से सरकार तत्कालीन सहायता घोषित कर सकती है। विधायक बच्चू कडू गुरुवार को इस बारे में मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे से भेंट करने वाले हैं। जिले के मोजरी ग्राम में राष्ट्रसंत तुकड़ोजी महाराज की प्रेरणा से आयोजित चार दिवसीय ग्राम जयंती महोत्सव शनिवार को मोटरसाइकिल रैली से प्रारंभ हुआ। राष्ट्रसंत का 115वां जन्मोत्सव ग्राम जयंती के रूप में मनाया जा रहा है। गुरुकुंज में उनकी समाधि के सामने से रैली शुरू हुई। सरपंच वैशाली घुमोने ने तुकड़ोजी महाराज की प्रतिमा का पूजन किया। बड़ी संख्या में गुरुदेव भक्त उपस्थित थे। राष्ट्रीय एकता का संदेश देती रैली ने सरपंच सुरेंद्र भिवगडे, सरपंच निरंजन कड़ी, सरपंच सूरज धुमनखेड़े, सरपंच नीलिमा समरीत, उद्धव वानखड़े, डॉक्टर श्रीकृष्ण दलवी, संजय लांडे, मनोहर सोमलाल, गणेश घाटोल, पांडुरंग कडूकर आदि अनेक की उत्साहपूर्वक उपस्थिति रही। राष्ट्रसंत का जयघोष करते हुए समाधि के सामने रैली परिपूर्ण हुई। सभी ने गांधी टोपी पहनकर रखी थी। लोकसभा चुनाव के शुक्रवार 26 अप्रैल को हुए मतदान के दौरान अपना वोट डालते समय मोबाइल फोन से फोटो और वीडियो निकालकर उसे सोशल मीडिया पर जारी करने वाले अति उत्साह वोटर्स रडार पर आ गए हैं। पुलिस की साइबर सेल सहित चुनाव आयोग भी इन मतदाताओं का पता लगाकर कानूनी कार्रवाई करने जा रहा है। नियमानुसार गुप्त मतदान का इन वोटर्स ने उल्लंघन किया है। साइबर सेल के निरीक्षक अनिकेत कासार ने बताया कि इन लोगों पर संबंधित कानून के तहत कार्रवाई होगी। उन्होंने सोशल मीडिया पर फोटो डालते हुए अपने अपने उम्मीदवार को ही वोट देने का दिखावा किया था। यह अपराध की श्रेणी में आने की जानकारी कासार ने दी है। उधर चुनाव आयोग ने भी कार्रवाई शुरू की है। उन बूथों पर तैनात अधिकारी और पुलिस कर्मचारियों ने ध्यान क्यों नहीं दिया, कार्रवाई क्यों नहीं की, इस तरह का सवाल उनसे किया जाएगा।
जिले के मेलघाट में लोकसभा चुनाव का वोटिंग देर रात 12 बजे तक चलने की चर्चा है। खबर के अनुसार धारनी तहसील के चाकरदा में ईवीएम की खराबी के कारण मतदान रुक गया था। तब तक 500 वोटर्स बूथ पर पहुंच गए थे। उन्होंने वोट डाले बगैर बूथ न छोड़ने की बात कही, जिससे ईवीएम मशीन आनन फानन में ठीक की गई। रात 10 बजे मशीन सुचारू हुई, तब जाकर वोटिंग की गई, जो रात 12 बजे तक चली। ऐसे ही अंजनगांव सुरजी के कुछ मतदान केंद्रों पर बारिश के कारण देर रात तक वोटिंग कराई गई। रात 10 बजे तक मतदान वहां चला, जिससे चुनाव प्रशासन को वोटिंग के आंकड़े देने में विलंब हुआ और ईवीएम भी विलंब से स्ट्रांग रूम भेजी गई। कक्षा पहले में दाखिल पात्र बालकों के लिए शाला पूर्व तैयारी अभियान के अंतर्गत पहला कदम नामक कार्यक्रम संपूर्ण राज्य में चलाया जा रहा है। इस अभियान की व्यापकता बढ़ाने के लिए आगामी 30 अप्रैल को जिला परिषद माध्यमिक शाला नांदगांव पेठ में प्रातः साढ़े सात बजे Amravati विभागीय सम्मेलन का आयोजन किया गया। महाराष्ट्र प्राथमिक शिक्षण परिषद मुंबई, राज्य शैक्षणिक संशोधन व प्रशिक्षण परिषद पुणे, जिला शिक्षण व प्रशिक्षण संस्था Amravati तथा शिक्षणाधिकारी कार्यालय Amravati के संयुक्त तत्वावधान में इस सम्मेलन का आयोजन किया गया। इस सम्मेलन में Amravati विभागीय आयुक्त, उसी प्रकार पांचों जिलों के जिलाधिकारी, जीपक के मुख्य कार्यकारी अधिकारी, उपायुक्त, महिला व बाल कल्याण उप मुख्य कार्यकारी अधिकारी, महिला व बाल कल्याण शिक्षा उपसंचालक, जिला शिक्षा व प्रशिक्षण संस्था के प्राचार्य, प्राथमिक, माध्यमिक व निरंतर शिक्षणाधिकारी आदि की प्रमुख उपस्थिति रहेगी। कक्षा पहली में दाखिल पात्र बालकों व उनके पालकों का हाल ही में जिला स्तरीय से शाला स्तर तक अप्रैल माह में पहला सम्मेलन लिया गया। इस वर्ष पहली बार ही उपसंचालक कार्यालय रहने वाले जिले में विभागीय सम्मेलन का आयोजन किया जा रहा है। इस सम्मेलन के माध्यम से विद्यार्थियों में शारीरिक विकास, बौद्धिक विकास, सामाजिक व भावनात्मक विकास, भाषा विकास व गणन पूर्व तैयारी इस प्रकार के कौशल्य की जांच की जाती है। मोर्शी तहसील स्थित श्री क्षेत्र रिद्धपुर में प्रतिवर्षानुसार इस वर्ष भी 25 अप्रैल को दवना पर्व रथयात्रा महोत्सव बड़े उत्साह से संपन्न हुआ। इस महोत्सव में महानुभाव पंथियों सहित सभी धर्मों के श्रद्धालुओं ने सहभाग लिया। महोत्सव में अनेक संत महंतों ने उपस्थिति दर्शाई। Amravati से निकली पदयात्रा रैली के रिद्धपुर पहुंचते ही एक्केव्यास बाबा गुफेकर की पदयात्रा का जोरदार स्वागत किया गया। इस महोत्सव के अवसर पर रिद्धपुर में हजारों श्रद्धालुओं की उपस्थिति में गोविंद प्रभु राममठ मंदिर में दवना पर्व अर्थात दवना नामक सुगंधित वनस्पति भगवान को भक्तिभाव से अर्पित की जाती है। उल्लेखनीय है कि यह वनस्पति केवल अप्रैल माह में ही आती है तथा उसका बड़ा महत्व है। महोत्सव निमित्त आयोजन स्थल पर शाम सात बजे भगवान की पालकी व रथ यात्रा गाजे बाजे के साथ ढोल ताशे की गूंज में श्री गोविंद प्रभु राम मठ से निकाली गई। यह रथ यात्रा संपूर्ण गांव से भ्रमण करती हुई वापस मंदिर पहुंची।
देवदर्शन के लिए वाराणसी गए श्री क्षेत्र कौंडिन्यपुर के व्यापारी द्वारा आत्महत्या किए जाने का समाचार शनिवार की शाम यहां मिला। व्यापारी का नाम देवेश्वर गोविंद दास है। वाराणसी के महमूदगंज परिसर में गेस्ट हाउस में शुक्रवार की देर रात देवेश्वर ने फांसी लगा ली। पुलिस ने यह जानकारी देते हुए बताया कि आधार कार्ड से देवेश्वर की पहचान हुई और कॉल डिटेल्स से जानकारी ली जा रही है। बेलपुरा के थानेदार विजय कुमार शुक्ला ने यह जानकारी देते हुए बताया कि शुक्रवार की रात भोजन के पश्चात देवेश्वर अपने कमरे में गए और गेस्ट हाउस के कर्मचारियों ने उन्हें जगाने का प्रयत्न किया तो फोन रिसीव नहीं कर रहे थे। कमरे का दरवाजा तोड़कर देखा तो उन्होंने फांसी लगा ली थी। आत्महत्या का कारण पता नहीं चल पाया। मामले की पुलिस आगे जांच कर रही है। झगड़े में बीच बचाव करने गए इमरोज खान की हत्या के सिलसिले में पुलिस ने दो और आरोपियों को दबोच लिया। गिरफ्तार किए गए आरोपियों के नाम नालसापुरा निवासी मोहम्मद शोएब मोहम्मद हुसैन और चारखंबा निवासी फैजान उर्फ अब्दुल शेख मुश्तकीर है। पहले पुलिस ने कुरैशी गली निवासी आरोपी शेख मुरारी शेख को गिरफ्तार कर चुकी है। आरोपियों ने ऑटो रिक्शा चालक इमरोज पर मतदान के दिन 26 अप्रैल की देर रात चाकू से सीने में सपासप वार कर उसे गंभीर रूप से घायल कर दिया था। जिला अस्पताल में उपचार के दौरान शनिवार की सुबह उसकी मृत्यु हो गई। पुलिस ने तब हत्या का मामला दर्ज कर तत्काल शेख मुरारी को गिरफ्तार कर लिया था। बाद में रात को फरार दोनों आरोपियों को भी दबोच लिया गया।